डिजिटल अरेस्ट स्कैम के केस आए दिन सुनने को मिल रहे हैं। अलर्ट करने के बावजूद बहुत से लोग इसके शिकार हो रहे हैं। साइबर क्रिमिनल्स ठगी के नए नए तरीके निकालकर लोगों से करोड़ों रुपए की ठगी करते हैं और फिर उनका बैंक अकाउंट खाली कर देते हैं। ऐसे में जिनके अकाउंट में कम पैसे होते हैं या फिर होते ही नहीं हैं, वो अपने आप को सेफ समझने लगते हैं और यही उनकी सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि साइबर क्रिमिनल्स ऐसे लोगों को ठगने के लिए भी नया तरीका निकाल लिए हैं। जी हाँ, जिनके अकाउंट में कम पैसे होते हैं, साइबर क्रिमिनल्स उन्हें अलग तरीके से चूना लगाते हैं। साइबर स्कैमर्स विक्टिम के नाम पर बैंक से पर्सनल लोन ले लेते हैं और फिर उन रुपयों को बैंक खाते से उड़ा देते हैं। ऐसी स्थिति में उस पर्सनल लोन को देने की जिम्मेदारी सीधे तौर पर आपकी बन जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर कोई आपके बैंक अकाउंट से पर्सनल लोन कैसे ले सकता है, तो आपको बता दें कि साइबर ठग डिजिटल अरेस्ट करके आपके बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स और अन्य जानकारी हासिल कर लेते हैं। इसके बाद वे बड़ी ही आसानी से आपके नाम से पर्सनल लोन ले सकते हैं, जिसकी रकम आपके बैंक अकाउंट में आती है और फिर वे उन रुपयों को आपके बैंक अकाउंट से गायब कर सकते हैं। ये सब कुछ होता है डिजिटल अरेस्ट स्कैम के जरिए। तो चलिए जानते हैं क्या होता है डिजिटल अरेस्ट स्कैम। दरअसल डिजिटल अरेस्ट स्कैम में शख्स को एक अनजान नंबर से कॉल आती है, जिसके बाद उस शख्स को बताया जाता है कि उसके नाम से पार्सल विदेश भेजा जा रहा था जिसमें ड्रग्स था, या फिर उसका मोबाइल या फिर बैंक खाते का इस्तेमाल मनी लॉन्ड्रिंग केस में किया जा रहा है, जो पूरी तरह से फेक जानकारी होती है। इसके बाद फर्जी पुलिस, सीबीआई या किसी अन्य सरकारी एजेंसियों का नाम इस्तेमाल करके फेक अरेस्ट वारंट तक दिखा देते हैं। इसके बाद उस शख्स से घर में स्काइप या फिर व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल पर रहने के लिए कह सकते हैं। इस दौरान वे आपसे मोबाइल स्क्रीनिंग शेयरिंग भी करवा सकते हैं और उसी के जरिए वो आपके मोबाइल पर होने वाली हर एक एक्टिविटी को आसानी से देख सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को डिजिटल अरेस्ट स्कैम से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो ध्यान रखें, साइबर ठगी की शुरुआत अनजान नंबर से आने वाले कॉल्स, मैसेज या फिर किसी लिंक से शुरू होता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि कभी भी किसी अनजान के साथ अपना ओटीपी, बैंक डिटेल्स और पर्सनल डिटेल्स कभी भी शेयर ना करें। साइबर क्रिमिनल्स आपके बैंक अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग के जरिए भी लॉगिन कर सकते हैं और लाखों रुपए का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसलिए बैंक खाते में अगर आपको कोई भी संदिग्ध एक्टिविटी नजर आती है तो उसे तुरंत चेक करें। कई बार एक रुपए की कटौती को लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन एक दो रुपए की कटौती भी बहुत ही भारी पड़ सकती है, जिसके बाद साइबर ठग आसानी से लाखों रुपए गायब कर देते हैं।